नमस्कार दोस्तों, मैं रंजन कुमार आप लोगों को इस वीडियो में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों की joining हो रही है। ये वीडियो जितने भी एसएससी जीडी की तैयारी करने वाले हैं, चाहे कोई कोई भी force हो, SSB, बीएसएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी, कोई भी फौज हो, तो उसके लिए जैसे joining जाते समय, joining से पहले जाते समय आपको बोलता है कि account number खोल के आइए। बहुत सारे दोस्तों का कंफ्यूजन है कि Salary account के लिए SAVING account खोले कि करेंट अकाउंट खोले, किस बैंक में खोले, मतलब SBI में खोले कि एचडीएफसी मतलब PRIVATE बैंक में खोले। इस तरह का बहुत सारे क्वेश्चन मेरे वीडियो पे आ रहे हैं। तो मैं आज इसी बात को क्लियर करने की कोशिश करूंगा। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूँ। देखिए, सबसे पहले मैं एक बात क्लियर कर दूँ कि जो भी Salary account होता है, मतलब force मेंबर डिफेंस वाले का Salary एक होता है डिफेंस Salary पैकेज, सभी बैंक में खुल जाते हैं, SBI हो चाहे एचडीएफसी, कोई भी PRIVATE बैंक हो, आजकल सभी खोल रहे हैं। एक होता है CAPSP, CAPSP मतलब central arm police salary package. रही बात की account से खुलवा के जाएं या वहां पे जाने के बाद खुल जाएगा, इसके लिए बहुत सारे दोस्तों को क्यूरी आ रहा है कि सर कौन सा बैंक में account खुलवा के जाएं। देखिए, आपका जो पहले से bank account है किसी भी बैंक में हो, चाहे आप स्टेट बैंक हो, चाहे आप एस आई सी आई सी हो, चाहे आप एचडीएफसी हो, कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी बैंक में है वो भी चल जाएगा। लेकिन SBI वाला है, SBI में ज़्यादा बेनिफिट देता है। मैं पहले वीडियो बना रखा हूँ कि क्या-क्या फैसिलिटी मिलता है, वो वीडियो मैं के एंड स्क्रीन में आपको वो वीडियो मिल जाएगा कि CAPSP में क्या-क्या बेनिफिट मिलता है। जो नॉर्मल account होता है उस पर आपको इंश्योरेंस कम होता है, जिसे सबको पता होगा कि एटीएम पे इंश्योरेंस आता है। अगर एटीएम 45 दिन के अंदर यूज किया हुआ है, अगर कुछ हो गया, घटना घट गया, तो उसमें 5 लाख का मतलब इंश्योरेंस मिलता है। लेकिन CAPSP में कम से कम 20 लाख, अभी तो किसी किसी में 50-50 लाख का इंश्योरेंस देता है, इंश्योरेंस कवर करने के लिए देता है। इसमें भी कैटेगरी होता है प्लेटिनम, सिल्वर, गोल्डन, इस तरह का कैटेगरी होता है। तो आजकल जनरल जो भी जीडी के अंदर का जाते हैं, किसी भी फौज में है, तो उनके लिए अब गोल्डन मतलब हो गया है, गोल्डन मिलता है। मैं एक ब्रोचर डाल दूंगा, ब्रोचर होता है जो SBI का मेरे पास है, मैं देखता हूँ अगर बढ़िया से होगा तो मैं ये स्क्रीन पर ही डाल दूंगा। आप इसको या तो स्क्रीनशॉट करके देख लीजिए, या आपको SBI के वेबसाइट पर जाइएगा तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा CAPSP के बेनिफिट देखिएगा। तो मैं वीडियो में बनाया हूँ, कुछ कुछ वीडियो मैं बताया हूँ, आप उसको भी देख लीजिए। अब बात आता है कि घर से account खुलवा के जाएं या वहाँ पे जाने के बाद भी खुल जाएगा। देखिए, शुरू शुरू में जब हम लोग गए थे, लगभग 1200 आदमी ने ज्वाइन किया था। उस समय ऐसे था कि वहाँ पे कि जिसका भी account था, जिसका नहीं था, सबको जनरली पूरा बराबर से 1200 के 1200 के लड़कों को वहाँ पे account खोल दिया था। तो वहाँ पे हम लोग जाके खुलवाए थे। बाकी अगर आप यहाँ से जाते हैं तो आपके लिए प्रॉब्लम, मतलब आपके लिए थोड़ा सा खुद से काम करना पड़ेगा। account लेके जाके दीजिएगा दीजिएगा तो जब आप मिड टर्म में आइएगा या ट्रेनिंग खत्म करने के बाद आइएगा तो वहाँ से आप एक मतलब सर्विस सर्टिफिकेट बनवा के प्लस दो तीन महीने का, तीन महीने का पे स्लिप लेके आइएगा, आप अपने ब्रांच में दे दीजिएगा। अगर पहले से account number मांग रहा है joining से पहले तो दे दीजिएगा, वहाँ पे आपको सी ए पी एस पी कर देगा। वहाँ पे डायरेक्ट दे दीजिएगा कि हमको गोल्डन ए टी एम इशू करने के लिए, जो, जो अभी प्रेजेंट में ए टी एम है उसको बंद करके गोल्डन गोल्डन एटीएम इशू करवा लीजिएगा, उसमें ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। हम सब ने करवाया है, ध्यान रखिएगा। मतलब अकाउंट खुलवाते समय आपको मतलब Salary account के लिए SAVING account ही होना चाहिए, करेंट अकाउंट नहीं चलेगा। करेंट अकाउंट लेके जाइएगा तो करेंट अकाउंट नहीं चलता है। इसमें भी एक अपना Salary account में एक मोड सिस्टम होता है, मतलब मल्टीपल ऑप्शनल डिपॉजिट, ये एक प्रकार के आरडी की तरह होता है। जो जनरली अगर SAVING account में दो परसेंट इंटरेस्ट मिलता है अपने जो पैसा पड़ा हुआ है उसमें, लेकिन जो मोड में चला जाता है पैसा तो उसमें सात या पाँच परसेंट जो आरडी की तरह होता है, उस आरडी को हम निकाल नहीं सकते हैं। निकालेंगे तो कुछ चार्जेस कट जाता है, लेकिन आपको जो मोड में पैसा रहता है एक महीने के लिए रहे, दो महीने के लिए रहे, दस दिन के रहिए, दस दिन के लिए उसमें इंटरेस्ट दस दिन का दे देगा और एटीएम से पैसा निकालने जाइएगा तो आराम से पैसा निकल जाता है। तो फायदा उसमें ये है। रही बात अगर घर से अकाउंट खुलवा के जाते हैं तो क्या बेनिफिट मिलेगा, अगर वहाँ पे खुलवाने का मौका मिलता है तो क्या बेनिफिट मिलेगा। देखिए, घर से अकाउंट खुलवा के जाते हैं, आज ज्वाइन किए, अगले महीने के अगले महीने से आपको पेमेंट चालू हो जाएगा। ज्वाइन किए तुरंत पेमेंट चालू हो जाएगा, क्योंकि आपका अकाउंट खुला हुआ रहेगा, आपके अकाउंट में पैसा आना शुरू हो जाएगा। लेकिन आपको यही काम करना पड़ेगा कि आपको उसको सी ए पी एस पी करने के लिए एक साल का इंतजार करना पड़ेगा। मतलब जब आप वहाँ से आएंगे अपने घर पे, अपने ब्रांच में ले जाके लेटर देंगे, सर्विस सर्टिफिकेट और Salary स्लिप, तब जाके आपका सी ए पी एस पी होगा। लेकिन आप वहाँ पे जाके अकाउंट खुलवा देते हैं, आपके पास अकाउंट है फिर भी अगर बोलिएगा कि हमारे पास सर अकाउंट नहीं है, तो वहाँ पे जाके तो अकाउंट आराम से वहाँ से खुलवा देता है। कोई भी बगल का ब्रांच का आएगा और अकाउंट खोल देगा, डायरेक्ट सी ए पी एस पी खोलेगा, एक दो महीना पेमेंट लेट आएगा। मान लीजिए जब तक अकाउंट नहीं खुलता है, एक्टिव नहीं होता है, तब तक आपका पेमेंट नहीं मिलेगा। लेकिन दो महीना तीन महीने का पेमेंट एक साथ मिलेगा तो दो महीना तीन महीने का पेमेंट कम से कम सात सत्तर अस्सी हज़ार से एबव होगा, तो आपका एक काम हो जाएगा बढ़िया सा। तो यही आपको ये है, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अकाउंट खोल के जाइए, चाहे वहाँ पे खुलवाइए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हालांकि आजकल ए, मतलब joining लेटर में ही लिख देता है कि आप अकाउंट खुलवा के आइएगा, SBI में अकाउंट खुलवा के आइएगा, बताता है। मैक्सिमम आदमी SBI में ही खुलवाता है, लेकिन बेनिफिट सब बैंक बराबर देता है। उसमें थोड़ा सा कभी कभी जैसे कोई कोई इंश्योरेंस में थोड़ा ज़्यादा थोड़ा कम करता है, बाकी प्रॉब्लम कुछ नहीं है। आप अकाउंट लेके जाइए या वहाँ पे जाके खुलवाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर बहुत सारे दोस्त मान लीजिए कि, कि अगर joining मिला, ध्यान में नहीं रहा, अकाउंट नहीं खुलवाए, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप वहाँ जाइएगा, बोलिएगा सर मैंने अकाउंट नहीं खुलवा पाया, तो वहाँ पे आप अकाउंट आराम से खुलवा लीजिएगा। और वो खुलवाइएगा डायरेक्ट, मतलब जो अकाउंट खोलने आएगा ब्रांच वाला वो सी ए पी एस पी खोलेगा और आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको, कभी झंझट नहीं रहेगा कि घर पे आने के बाद उसको सी ए पी एस पी करने का, वो डायरेक्ट वहीं से C A P S P account ही खोल देगा। है तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं एक ब्राउचर लास्ट में डाल देता हूं, आप इसको भी देख लीजिएगा। पहले था सी ए एस पी, अब हो गया C A P S P.
तो वो वीडियो का मतलब एंड स्क्रीन में डाल दूंगा, उसको भी देख लीजिएगा, आपको बहुत सारा नॉलेज मिल जाएगा। प्लस ये ब्रोचर देख लीजिए, ब्रोचर में देख लीजिए क्या पहले से क्या मिलता था, SBI ने चेंजेस करके क्या क्या दे रहा है, गोल्डन एटीएम में क्या फ़ायदा है, सिल्वर एटीएम में क्या फ़ायदा है, ब्रॉन्ज एटीएम भी मिलता है, बहुत सारे बहुत फ़ायदा देता है अगर CAPSP account रहेगा तब। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा, पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, जय हिंद।